नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Varun kumar ghosh आपका अपने वीडियो में स्वागत करता हूं। जैसा कि उम्मीद है आप लोगों को इंडिया वर्सेस कनाडा के मैच के बारे में पता चल ही गया होगा, क्योंकि इंडिया वर्सेस कनाडा का मैच जो है आपका बिना एक भी बॉल डाले रद्द हो गया। कि रद्द होने का कारण रहा फ्लोरिडा का वेदर। फ्लोरिडा के वेदर की बात करें, इससे पहले भी यूएसए वर्सेस आपके जो है आयरलैंड के बीच में जो मैच होना था, जिसमें जो है पाकिस्तान टीम की बात करें या पाकिस्तान के जितने फैंस वगैरह उनकी नज़रें थी, क्योंकि इस मैच के ऊपर डिपेंड करता था कि उनकी जो टीम है पाकिस्तान वो आगे जा पाएगी या नहीं। अगर ये मैच होता और अगर आयरलैंड की टीम जीत जाती तो पाकिस्तान के स्टिल चांसेस थे Super 8 में क्वालिफाई करने के, बट जो है ये मैच नहीं हुआ, बारिश के कारण जो है ये मैच रद्द हो गया, जिससे जो पाकिस्तान की टीम्स प्लस पाकिस्तान के फैंस वगैरह के सपोर्टर्स वगैरह के जितने भी सपने थे मतलब आगे Super 8 में क्वालिफाई करने का, वो टूट चुका था। और कल के मैच की बात की जाए तो कल भी जो है इंडिया वर्सेस कनाडा के बीच में जो मैच था वो बिना किसी एक भी बॉल डाले जो है अबेंडेंड हो गया, और इससे जो है इंडिया को कोई खास नुकसान तो नहीं हुआ, क्योंकि इंडियन टीम जो है पहले से ही Super 8 के लिए क्वालिफाई कर चुकी थी। हाँ, इससे एक बोल सकते हैं कि एक थोड़ा बहुत नुकसान हुआ कि इंडियन टीम के जो प्लेयर्स वगैरह को थोड़ा बहुत प्रैक्टिस वगैरह मिल जाते और जो नए प्लेयर्स जो बैठे हुए थे बेंच पे उनको मौका मिल सकता था कल के मैच में। बट जो है इस मैच से जो यही एकमात्र जो लॉस हुआ इंडियन टीम को ये हुआ। और इंडियन टीम की बात करें तो वो आराम से क्वालिफाई कर चुकी है Super 8 में, वो ईजिली जो है आपकी जो है Super 8 में मैचेस वगैरह खेलेगी। और 20 तारीख को शायद उनका मतलब अफगानिस्तान के खिलाफ मैच है, फिर उसके बाद 24 तारीख को भी आपका उनका जो है शायद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच है। और अगर हम बात करें मतलब एक मैच जो थी ग्रुप बी जो है इंटेंस बना हुआ था, खबरें में मतलब छाया हुआ था, क्योंकि इसमें बात करें इंग्लैंड वर्सेस नामीबिया के बीच में जो मैच था वो इंग्लैंड को जो है एक विशाल मार्जिन से जीतने की ज़रूरत थी, जो कि इंग्लैंड की टीम ने वो करके दिखा दिया। DL method, DL Duckworth Lewis method से जो है वो जो है 41 रन से ये मैच जीत चुके हैं। और उन्होंने जो है मतलब इस मैच के जीतने के बाद जो है ऑस्ट्रेलिया वर्सेस जो है स्कॉटलैंड के बीच में जो मैच खेला जाना था उसके ऊपर भी उनका रिजल्ट डिपेंड करता था कि अगर स्कॉटलैंड अगर ये उलटफेर वगैरह कर देती थी, कर देती तो जो इंग्लैंड के चांसेस जो है Super 8 में क्वालिफाई करने के टूट जाते। बट ऑस्ट्रेलिया भी जो है आज सुबह ही थोड़ी देर पहले ही जो है आपका 5 विकेट से जो है इजीली 188 रन का टारगेट था, जो कि उन्होंने अचीव कर लिया। इसी के साथ साथ जो ग्रुप बी से जो क्वालिफाई करने वाली दो टीमें बनी आपकी, एक आपकी ऑस्ट्रेलिया बनी और एक आपकी इंग्लैंड बनी। और अगर दूस मतलब मैच की बात की जाए इंग्लैंड वर्सेस नामीबिया वाले मैच की, तो उसमें जो है आपके जो है नामीबिया ने टॉस जीता और टॉस जीत के उन्होंने बॉलिंग का फैसला किया। ये मैच भी जो बारिश के कारण प्रभावित रहा। पहले जो है ये मैच 11 ओवर्स का हुआ, फिर उसके बाद दोबारा बारिश आई, आठ साढ़े आठ ओवर्स के आसपास हुआ था, उसके बाद दोबारा बारिश हुई और ये दोबारा जो है 10 ओवर्स का मैच हुआ। इंग्लैंड ने पहले बैटिंग, बैटिंग करते हुए 122 रन बनाए मतलब 10 ओवर्स में, और जो है डकवर्थ लुइस, लुइस के हिसाब से जो है नामीबिया को टारगेट जो मिला था वो एक रन का मिला, क्योंकि 11 ओवर का था तो इंग्लैंड की टीम जो है उसी के हिसाब से खेल रही थी। और इंग्लैंड टीम की बात करें तो इंग्लैंड टीम की तरफ से आपके हैरी ब्रूक ने बेहतरीन 47 रन बनाए 20 बॉलों पे। उसके बाद आपके जॉनी बेयरस्टो ने मतलब उनके जो ओपनर, चाहे आप बात करें जॉस बटलर की बात करें, फिल सॉल्ट की बात करें, तो वो जल्द कल आउट हो गए थे। तो जॉनी बेयरस्टो ने जो है ठीक ठाक एक पारी खेली, इकतीस रन की पारी खेली अठारह बॉलों पे। फिर उसके बाद जो है मोइन अली ने एक विस्फोटक पारी खेली, सोलह रन बनाए उन्होंने, जिसमें उन्होंने छः बॉल्स यूज करी। फिर उसके बाद जो है मतलब लियम लिविंगस्टोन की बात करें तो उन्होंने भी बेहतरीन हिटिंग करी और उन्होंने भी जो है कल के मैच में जो है इंग्लैंड की तरफ से है पहले बैटिंग करते हुए उन्होंने भी जो है लियम लिविंगस्टोन ने तेरह रन बनाए चार बॉलों पे, जिसमें उन्होंने चार बॉलों पे जिसमें उन्होंने दो गगनचुंबी छक्के लगाए, जिसके बदौलत जो है ये मैच जो है मतलब इंटरेस्टिंग बना। और दस ओवर में इंग्लैंड ने 122 रन बनाया और इसको चेज़ करना था आपको मतलब नामीबिया को जो है दस ओवर्स के अंदर, तो उनको टारगेट जो डकवर्थ लुईस के हिसाब से एक सौ सत्ताईस रन का मिला। और उसमें जो है आपके नामीबिया की टीम की बात करें तो वो मात्र जो है एट्टी फोर रन बना पाए, जो कि आपका जो है मतलब ती, तीन विकेट खो के वो 84 रन बना पाए। और अगर उसमें हम बात करें माइकल वैन लिंगर की बात करें, चाहे डेविड विजे की बात करें, चाहे निको डेविन की बात करें, तो ये जो पारियाँ थी ये स्लो रह गई। चाहे माइकल वैन लिंगन की बात करें, उन्होंने तैंतीस रन की पारी खेली है उन्नीस उनतीस बॉलों पे। फिर उसके बाद निको डेविन की बात करें, उन्होंने अठारह रन बनाए सोलह बॉलों पर। लास्ट में जो डेविड विजे को भेजा गया, डेविड विजे ने ठीक ठाक हिटिंग करी, उन्होंने सत्ताईस रन बनाए बारह बॉलों पर। और अगर इंग्लैंड की बॉलिंग की बात की जाए, उसमें जो है इंग्लैंड के बॉलर्स ने जोफ्रा आर्चर ने दो ओवर में पंद्रह रन दे के एक विकेट लिया, क्रिस जॉर्डन ने एक विकेट लिया, रिस टॉपली को कोई विकेट वगैरह नहीं मिला। और इंग्लैंड की टीम जो है आसानी से ये मैच जो है डकवर्थ लुइस के रूल के हिसाब से इकतालीस रन से जीत गई। और उसी के साथ साथ जो है आज जो सुबह मैच खेला जाना था ऑस्ट्रेलिया वर्सेस आपका जो है स्कॉटलैंड के बीच में, उसके ऊपर जो है नज़रें आ चुकी थी। और स्कॉटलैंड की टीम को जो ऑस्ट्रेलिया ने ईजिली जो है आपके जो है मतलब पाँच विकेट से हरा दिया और दो बॉल रहते ही हरा दिया। और अगर इस मैच में बात की जाए उनके जो, तो प्लेयर ऑफ द मैच रहे आपके मार्कस स्टोइनिस, जिन्होंने जो है टू फिफ्टी नाइन रन बनाए आपके जो है ट्वेंटी नाइन बॉलों पे, जिसकी वजह से जो है मतलब इस टीम ने जो है ये रन चेस कर दिए, नहीं तो ये रन जो फंस गए थे। एक टाइम तो ऐसा लग रहा था 8.2, 8.3 ओवर में 60 रन पे थ्री विकेट गिर गए थे। बट जो है ऑस्ट्रेलिया की टीम जो है कभी भी रन चेज में बाहर नहीं थी। चाहे आप बात करें ट्रेविस हेड की बात करें, चाहे मार्कस स्टोइनिस की बात करें, टिम डेविड की बात करें, चाहे आप बात करें मतलब ये तीनों नहीं मिलके जो है आपका बेहतरीन ये रन चेज कर दिए और उन्होंने जो है ऑस्ट्रेलिया ने पाँच विकेट से जीत लिया। <coughs> और इसी के साथ जो है आपकी इंग्लैंड की टीम भी क्वालिफाई कर गई और ऑस्ट्रेलिया की टीम तो पहले से क्वालिफाई कर चुकी थी। और अगर हम बात करें मतलब इंग्लैंड की टीम से कि मतलब इंग्लैंड की टीम की बात करें, चाहे हम मतलब Super 8 के लिए जो क्वालिफाई करने वाली टीम है हमें जो मिल चुकी है, अगर उसकी बात की जाए तो उसमें जो है आपके मतलब जो आपके ए ग्रुप है उसमें से आपके इंडिया और यूएसए की टीम है। आपके बी ग्रुप की बात करें तो उसमें आपके ऑस्ट्रेलिया और जो अभी थोड़ी देर पहले दूसरी टीम बनी आपकी इंग्लैंड। फिर उसके बाद सी की बात करें तो सी ग्रुप में आपके अफगानिस्तान और वेस्ट इंडीज़ ने क्वालिफाई किया Super 8 के लिए, और डी ग्रुप में जो है पहले से ही साउथ अफ्रीका और आपके जो है बांग्लादेश क्वालिफाई कर चुके थे। और अगर बात की जाए मतलब कल की एक मैच और की, तो मतलब नेपाल वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में मैच खेला जा रहा था। 115 रन के आसपास आपके साउथ अफ्रीका ने बनाए थे और जो नेपाल की टीम ने बेहतरीन जज्बा और गुर्दा दिखाया, उन्होंने जो है 114 रन बना दिए और वो एक रन से हार गए। बट नेपाल के जितने भी मतलब फैंस है या प्लेयर्स है तो उनको जो है अभी मतलब हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं, वो नई टीम है और वो जो उन्होंने बेहतरीन खेल दिखाया, इंग्लैंड मतलब साउथ अफ्रीका जैसी टीम को 115 रन पर रोक के 114 रन बना देना कोई मतलब छोटी बात नहीं है। तो मतलब बेहतरीन खेल दिखाया नेपाल के प्लेयर्स के लिए, तो एक बार ताली बजानी बनती है। और फिर उसके बाद बात करें जो कि हम मतलब Super 8 के बारे में पता चल गया और इस T20 world cup से बात करें जो टीमों से हम जिनके से ज़्यादा उम्मीदें थी और उन्होंने अपने प्रदर्शन से निराश किया, तो उसमें आपकी एक पाकिस्तान की टीम आती है, जिसमें न्यूजीलैंड की दूसरी टीम आती है और तीसरी टीम बात करें तो श्रीलंका की आती है। तो इन टीमों, तीनों टीमों की जो परफॉर्मेंस रहा वो मतलब एट पार भी नहीं रहा, मतलब उनके प्लेयर्सों के नाम के हिसाब से या मतलब मतलब प्लेयर्स की बात करें या टीम की बात करें तो बड़ी टीम के हिसाब से उनका परफॉर्मेंस इतना बेहतरीन नहीं रहा। बट जो है Super 8 मिल चुका है, इंडिया की टीम जो क्वालिफाई कर चुकी है। इंडिया की टीम अपने तीन मैचेस जो है 20, 22 और 24 को खेलेंगी। तो ये उम्मीद है इंडिया टीम जो है आगे क्वालिफाई करके इससे जो है क्वार्टर फाइनल से फाइनल वगैरह या सेमीफाइनल वगैरह में जाके इंडियन टीम इस बार जो है T20 world cup जो है इंडिया के नाम करेगी। और इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करूंगा। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों वगैरह में फैला सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।